नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी पत्तियों के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इन पत्तियों को सिर्फ 11 दिन तक पानी में उबालकर सेवन कर लेते हैं तो दोस्तों आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। दोस्तों, 100 सालों तक आपको हड्डियों की कमजोरी और जोड़ों के दर्द या हड्डियों के किसी भी प्रकार के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, आपके शरीर में खून से जुड़े रोग दूर हो जाएंगे। खून का गाढ़ा होना, खून की सफाई करेगा, खून को पतला करेगा, खून की गाढ़ा होने की समस्या को दूर करेगा। और जब आपके खून में गंदगी नहीं होगी तब आपको बुरे cholesterol की भी कोई समस्या नहीं होगी, यानी ये नुस्खा बुरे cholesterol को दूर करेगा। और जब आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब आप heart attack, heart blockage और दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। दोस्तों, आपके शरीर की हर बंद नस को खोलने का कारगर नुस्खा है और आपकी आंखों के लिए भी एक चमत्कारी औषधि की तरह काम करता है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस पत्ते की बात कर रहे हैं, जिन पत्तियों की बात कर रहे हैं, वह पत्तियां हैं बथुए की पत्तियां। दोस्तों, बथुए में vitamin A, iron, calcium, phosphorus और potassium, carbohydrate, fibre, vitamin C भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो दोस्तों आपके पूरे शरीर को एडी से लेकर चोटी तक के पूरे शरीर को निरोगी बनाने का काम करता है। और दोस्तों, डायबिटीज के मरीजों के लिए तो ये और भी कारगर औषधि है, क्योंकि इसमें vitamin A, B, C, antioxidant, iron भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये ब्लड में इंसुलिन की मात्रा को कंट्रोल करता है, इसलिए ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में यह बहुत अधिक कारगर है। तभी तो डायबिटीज के मरीजों को बथुआ खाने की सलाह दी जाती है। यदि आप अपने पाचन को मजबूत करना चाहते हैं जिससे कि आपको पेट का कोई भी रोग ना हो, तो दोस्तों बथुए में भरपूर मात्रा में फाइबर होती है और इसमें पानी की भी मात्रा बहुत अधिक होती है। इसका सेवन करने से आपका पाचन मजबूत होता है और जब आपका पाचन मजबूत होंगे तो आपको पेट का रो-, कोई भी रोग नहीं होगा। कब्ज, गैस और एसिडिटी जैसी समस्याएं आपके शरीर से दूर हो जाएंगी। और दोस्तों, हमारे शरीर की कोई भी बीमारी हो उसके पीछे कहीं ना कहीं कोई भी कारण हो, पेट से जुड़ा होता है। और जब आपका पेट सही होगा तो आपका पूरा शरीर ही निरोगी बन जाएगा। दोस्तों, बथुआ वजन को भी कम करता है क्योंकि इसमें बहुत ही कम मात्रा में कैलोरी होती है और प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है। यदि आप बथुए को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपका पेट भरा रहता है और आपका वजन तेजी से कम होता है। दोस्तों, ये आपके बालों को भी मजबूत करने का काम करता है, बालों से जुड़ी बीमारियों का इलाज करता है। दोस्तों, यदि आपको गुर्दे की पथरी की समस्या है तो इसके सेवन से आप गुर्दे की पथरी से भी आराम पा सकते हैं, क्योंकि बथुए के उपयोग से आमाशय को मजबूती मिलती है। पथरी की समस्या में बथुए के रस में शक्कर को मिश्रित करके आपको सेवन करना चाहिए और यदि आप ऐसा करेंगे तो पथरी टूट टूट कर बाहर निकल जाएगी। दोस्तों, आंखों के लिए बहुत चमत्कारी है क्योंकि इसमें वो सभी गुण मौजूद होते हैं जिनसे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ती है। इसमें विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों यदि आपके शरीर में खून की कमी है, खून में गंदगी है या खून को पतला करना चाहते हैं तो दोस्तों ये आपके लिए एक कारगर दवा है, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है जो आपके शरीर में खून की कमी को दूर करता है। और यदि आप खून को साफ करना चाहते हैं तब आपने इस बथुए के साथ में पांच से छह नीम की पत्तियों का भी सेवन करना चाहिए, इससे आपका खून साफ होगा। और जब दोस्तों आपका खून साफ होगा तब आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आ जाएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। दोस्तों बथुआ आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को भी बढ़ाने का काम करता है। तो देखा दोस्तों कितने सारे फायदे हैं। हर तरह के दर्द का इलाज करे, जोड़ों का, घुटनों का, कमर का दर्द का, हर तरह के कैल्शियम की कमी को दूर करेगा। यानी आपके शरीर की हर तरह की बीमारी में ये कारगर है बथुआ। और दोस्तों हर सब्जी मंडी में, हर शॉप पर, जो भी सब्जी की शॉप है वहां पर आपको ये बथुआ मिल जाएगा। ये आपके खेत में आसपास भी खड़ा जरूर होगा। बस आपने इसके सेवन की सही विधि जाननी है। दोस्तों आपने क्या करना है, बथुए की पत्तियां लेनी है, जैसे कि हमने ली, आपने इनको धोकर साफ कर लेना है, जैसे कि हमने कर ली। अब दोस्तों आपने इनको एक से डेढ़ गिलास पानी लेना है और उसमें इनको डाल देना है, जैसे कि हमने डाल दी। अब इसको आग पर उबलने के लिए आपने रखना है, जैसे कि ये हमने रख दी। दोस्तों आपने इसको तब तक उबालना है जब तक कि आपने एक से डेढ़ गिलास पानी लिया था वो एक कप न रह जाए। और जब वह पानी उबल उबल कर एक कप रह जाए तो दोस्तों आपने उसका सेवन सुबह खाली पेट करना है। और दोस्तों यदि आप ग्यारह दिन तक इसका सेवन करेंगे तब आपके शरीर में चमत्कारी बदलाव महसूस होगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा, खून की कमी दूर हो जाएगी और आपका शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा। दोस्तों आप इस बथुए की पत्तियों का साग बनाकर भी खा सकते हैं और वो बहुत टेस्टी भी लगता है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन बथुए की पत्तियों का प्रयोग शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।